फर्स्ट क्वेश्चन, भारत में वर्तमान पंचायती राज व्यवस्था का ढांचा कितने स्तरीय है, उनका नाम बताओ। भारत में वर्तमान पंचायती राज व्यवस्था का ढांचा तीन स्तरीय है। पहला, सबसे निचला अथवा गांव के स्तर पर ग्राम पंचायत। सेकंड, मध्य अथवा ब्लॉक स्तर पर पंचायत समिति तथा थर्ड रहेगा उच्च स्तर तथा स्तर तथा जिला स्तर पर जिला परिषद की स्थापना की व्यवस्था की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंचायत राज का क्या अर्थ है? पंचायती राज का क्या अर्थ है? उत्तर, भारत के ग्रामीण क्षेत्रों में स्थानीय स्वशासन की व्यवस्था को पंचायती राज कहा जाता है। इसके अंतर्गत ग्रामों में रहने वाले लोगों को अपने गांव का प्रशासन तथा विकास स्वयं अपनी इच्छा अनुसार करने का अधिकार दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनौपचारिक प्रशिक्षण क्या होता है? अनौपचारिक प्रशिक्षण अनुभव द्वारा अपने आप सीखा गया कार्य अनौपचारिक प्रशिक्षण होता है। इस प्रशिक्षण में किसी विशेषज्ञ की आवश्यकता नहीं होती। यह प्रशिक्षण कर्मचारी अपना कार्य करते हुए अपने आप प्राप्त कर लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भर्ती के प्रकार बताइए। भर्ती कितने प्रकार की होती है? भर्ती निम्नलिखित दो प्रकार की होती है। पहला, प्रत्यक्ष भर्ती या बाहर से भर्ती। सरकारी विभागों में जब रिक्त स्थानों को बाहरी योग्य उम्मीदवारों से भरा जाए तो उसे प्रत्यक्ष भर्ती कहते हैं। अर्थात जो लोग पहले से ही सेवा में कार्यरत हैं उनको छोड़कर आम जनता में योग्य उम्मीदवारों को आकर्षित किया जाता है। दूसरा, अप्रत्यक्ष विधि या पदोन्नति व द्वारा भर्ती। जब रिक्त पदों को सेवा में कार्यरत कर्मचारियों या अधिकारियों से ही भरा जाए तो उसे अप्रत्यक्ष या पदोन्नति के द्वारा की गई भर्ती कहते हैं। अर्थात निम्न स्तर के उम्मीदवारों को ही उच्च स्तर का दायित्व सौंप दिया जाता है। भर्ती दो प्रकार की होती है, प्रत्यक्ष भर्ती या बाहर से भर्ती। सेकंड, अप्रत्यक्ष विधि या पदोन्नति के द्वारा भर्ती। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में बजट की शुरुआत कब हुई है? भारत में बजट की शुरुआत कब हुई? भारत में पहला बजट ईस्ट इंडिया कंपनी के जेम्स विल्सन ने 18 फरवरी 1860 को पेश किया था। जेम्स विल्सन को भारतीय बजट व्यवस्था का जनक भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संघ लोक सेवा आयोग का सदस्य बनने के लिए आवश्यक दो योग्यताएँ बताएँ। फर्स्ट, वह भारत का नागरिक होना चाहिए। सेकंड, उसने कम से कम दस वर्ष तक लोक सेवा में किसी पद पर कार्य किया हो। वह भारत का नागरिक होना जरूरी है। उसने कम से कम दस वर्ष तक लोक सेवा में किसी पद पर कार्य किया हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय के दो कार्य बताएँ। सर्वोच्च न्यायालय के दो कार्य बताएँ। पहला, नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा करना। दूसरा, संविधान की व्याख्या एवं रक्षा करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति किसे प्राप्त है? न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति किसे प्राप्त है? देश के सर्वोच्च न्यायालय एवं राज्यों के उच्च न्यायालयों को संविधान के अंतर्गत न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्राप्त है। न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति देश के सर्वोच्च न्यायालयों एवं राज्यों के उच्च न्यायालयों को संविधान के अंतर्गत न्यायिक पुनरावलोकन की शक्ति प्राप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्र तथा राज्यों के बीच तनाव के दो कारण बताओ। केंद्र तथा राज्यों के बीच तनाव के दो कारण बताओ। पहला, राज्यपालों के का भेदभावपूर्ण रवैया। दूसरा, केंद्र द्वारा उन राज्यों के साथ भेदभाव किया जाना जिसमें विपक्षी दलों की सरकार है। पहला, राज्यपालों का भेदभावपूर्ण रवैया। दूसरा, केंद्र द्वारा उन राज्यों के साथ भेदभाव किया जाना जिनमें विपक्षी दलों की सरकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्य सरकार की आय के कोई चार साधन बताओ। राज्य सरकार की आय के कोई चार साधन बताओ। भू राजस्व, कृषि आय कर, बिक्री कर, मनोरंजन कर। पहला भू राजस्व, दूसरा कृषि आय कर, तीसरा बिक्री कर, चौथा मनोरंजन कर राज्य सरकार की आय के साधन हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मंत्रिपरिषद में कितने प्रकार के मंत्री होते हैं? मंत्रिपरिषद में तीन प्रकार के मंत्री होते हैं, कैबिनेट मंत्री, राज्य तथा उपमंत्री। पहला कैबिनेट मंत्री, दूसरा राज्य मंत्री तथा तीसरा उपमंत्री होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री का कार्यकाल कितना है? प्रधानमंत्री का कार्यकाल कितना है? भारतीय प्रधानमंत्री का कार्यकाल निश्चित नहीं होता। वह इतने समय तक अपने पद पर बना रहता है जब तक उसके दल को लोकसभा में बहुमत का समर्थन प्राप्त रहता है। बहुमत का समर्थन खो देने पर उसे अपना त्यागपत्र देना पड़ता है। भारत का प्रधानमंत्री तब तक अपने पद पर बना रहता है जब तक उसके पास लोकसभा में बहुमत का समर्थन प्राप्त रहता है। वह अपना समर्थन खो देने के बाद, बहुमत खो देने के बाद उसे अपना त्यागपत्र देना पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान की धारा तीन सौ बावन राष्ट्रपति को कौन सी शक्ति प्रदान करती है? जब देश की सुरक्षा को युद्ध, बाह्य आक्रमण अथवा सशस्त्र विद्रोह से संकट उत्पन्न हो जाए तो धारा तीन सौ बावन के अधीन राष्ट्रीय आपात स्थिति की उद्घोषणा राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। ऐसी आपात स्थिति अब तक तीन बार उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ पैंसठ और उन्नीस सौ इकहत्तर में लागू की जा चुकी है। जब देश की सुरक्षा को युद्ध, बाह्य आक्रमण और सशस्त्र विद्रोह से संकट हो, उस समय भारत का राष्ट्रपति धारा तीन सौ बावन का उपयोग करके उद्घोषणा राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। ऐसी स्थिति में आपात की स्थिति में तीन सौ बावन की धारा का प्रयोग भारत का राष्ट्रपति करता है। ऐसा अब तक भारत में तीन बार हुआ है। पहला उन्नीस सौ बासठ, दूसरा उन्नीस सौ पैंसठ, तीसरा उन्नीस सौ इकहत्तर में। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग का प्रस्ताव कैसे और किस द्वारा पास किया जाता है? भारतीय राष्ट्रपति को महाभियोग द्वारा उसके पद से हटाया जा सकता है। महाभियोग प्रस्ताव को संसद के दोनों सदनों द्वारा दो बटा तीन बहुमत से पारित किया जाना आवश्यक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल के सदस्य कौन-कौन हैं? भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल के सदस्य कौन-कौन हैं? भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन मंडल के सदस्य निम्नलिखित हैं। फर्स्ट, लोकसभा तथा राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य। सेकंड, राज्यों की विधानसभाओं एवं केंद्र शासित प्रदेशों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। पहला, लोकसभा तथा राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य। सेकंड, राज्यों की विधानसभाओं एवं केंद्र शासित प्रदेशों की विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुख्य कार्यपालिका के कोई दो कार्य बताइए। पहला, देश के सभी प्रशासनिक संगठनों विभागों में समन्वय स्थापित करना। द्वितीय, प्रशासकीय नीति का निर्माण करना। पहला, देश के सभी प्रशासनीय संगठनों में समन्वय स्थापित करना मुख्य कार्यपालिका का काम है। दूसरा, प्रशासकीय नीति का निर्माण करना मुख्य कार्यपालिका के कार्य हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुल कार्यपालिका से अभिप्राय है, उदाहरण दीजिए। बहुल कार्यपालिका से आपका क्या अभिप्राय है, उदाहरण दीजिए। यदि कार्यकारी शक्तियां कुछ व्यक्तियों के समूह अथवा समिति को प्रदान की जाए तो उसे बहुल कार्यपालिका कहा जाता है। यदि कार्यकारी शक्तियां कुछ व्यक्तियों के समूह अथवा समिति को प्रदान की जाए तो उसे बहुल कार्यपालिका कहा जाता है। जैसे स्विट्जरलैंड और रूस में बहुल कार्यपालिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्यपालिका का सामान्य अर्थ क्या है? कार्यपालिका सरकार का वह अंग है जो विधानपालिका द्वारा निर्मित कानूनों को लागू करती है। कार्यपालिका सरकार का वह अंग है जो विधानपालिका द्वारा निर्मित कानूनों को लागू करती है।